सीहोर जिले में BSI क्लब द्वारा जिला क्रिकेट एसोसियेशन के पूर वद्यक्ष स्वरगी प्रमोथ पर्टेल की स्मृती में राजिस्तरी क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन चल रहा है BSI Ground पर आयोजित राजिस्तरी क्रिकेट प्रतियोगिता का शुभारम जिला क्रिकेट एसोसियेशन के अध्यक्ष विधाय सुदेश राय द्वारा किया गया था प्रतियोगिता के दूसरे दिन आज शिपरा क्रिकेट क्लब उजयन और NCC भोपाल टीम के बीच रोमान्चक मुकाबला हुआ टूनामेंट में प्रदेश की एक दर्जन टीम में भाग ले रही है 20-20 की तर्च पर मैच के आयोजिन किये जा रहे है प्रदेश की 16 टीमों ने यहाँ पर हिस्ता लिया है हर एक टीम में रंजी ट्रॉफी प्लियर, बोर्ट प्लियर, अंडर 19 जो इंडिया खेले हुए है वो प्लियर्स यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे है आज दूसरे ही मेच है और यह मेच उजेन शिपरा क्रिकेट एकेड मी जो जेन डिविजन को ब्लॉंग करती है और दूसरी एंड ट्रिपल सी जो इस रीजन की बड़ी अच्छी टीम है साथ सुबह 11 बजे से 2 या 3 बजे तक एक क्लोजिंग हो जाए फाइनल विनर के लिए हमने 21,000 केश प्राइस विद ट्रॉफी दिया है और खिलाडियें बहुत इहीं ग्राउंड को जब भी हमेशा इस ग्राउंड पे काफी टूनामेंट्स होते हैं और इसमें रंजी ट्रॉफी पहले भी मेच हुआ है दिलीजन लेवल के मेचे लास्ट यह भी हुए थे जब भी यहां MP से या MP के भार के प्लेयर आते है जो हमारा विकेट है इंटरनेशनल लेवल का है ग्रास पूरा रहता है इस विकेट में पूरा स्पोर्टी मतलब बेटिंग विकेट नहीं है या बॉलर बेट्समें दोनों के लिए रहता है ग्राउंड हमारा बहुत कॉंपिटिबल है अज तक जितने भी लोग काफी काफी उनको एक चाम होता है क्यार हमें इस अब वो लोग भी अपना विएसाई का कलब के रहा हुआ है विदिशा कानारा आया हुआ है यह अच्छा टूनावेंट है तूनावेंट जो की देखें का एक MP लेवल का टूनावेंट है जिसमें अच्छे प्लियर्स और अच्छा एक्षीजियंस में शेर हो रहा है और कित सीहोर से EMS TV के लिए राहुल मालवे की रिपोर्ट